यह रिष्टा कहा कहलाता है शो में कारते का करदान इभा कर मश्रूल होने वाले अबनी ता मौसिन खान को लोगों ने काफी पसंद किया इनके संसकारी अफ्तार को देखकर लोग अपने बच्चों को इनके जिसाही बनने के लिए प्रेड करते थे पर कि आप जानते हैं कि संसकारी बेटा होकर भी मौसिन खान के असल जिंदेगी में काफी सारी विवार रहे जिनके बारे में कम ही लोग जानते हैं आज किस वीडियो में हम आपको इनसे जुड़े उन्हीं विवादों के बारे बिताएंगे पर उससे पहले इनके लिए वीडियो को लाइक करना ना भूलें साल 2016 में रिपोर्ट आई थी कि मौसिन खान सेरियल गेरिश्ता के लाइटा है कि सेट पर नकरे दिखाते हैं माना जाता है कि अपनी कॉस्ट्म देखकर मौसिन खान को गुस्ता आ गया था अपने कपड़े देखकर मौसिन खान डिजानर पर भड़क गये थे टाइमस ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट की माने तो मौसिन खान इस घटना के बाद सैटी छोड़ दिया था इतना इन ही मौसिन खान ने तो मेकरस के फोन का जबाबी देना बन कर दिया था जिससे मेकरस काफी बुली तरा डर गये थे नमबर दो मौसिन खान रोशिवांगी जोशी के ब्रेक अप ने तोड़ा लोगों का दिल मौसन खान और शिवांगी जोशी के ब्रेक अफ की खबरे वी शुशल मीडिया पर बावार खड़ा कर चुकी है माना जाता है कि साल 2019 में मौसन खान और शिवांगी जोशी के भी जबदस धगड़ा हुआ था जिसके बाद मौसन खान और शिवांगी जोशी ने एक दूसरे को नजर अंदास करना शुरू कर दिया मौसन खान और शिवांगी एक दूसरे की शकल से भी नफरत करने लगे थे एक event में महसेन खान और शिवांगी जोशी ने एक दूसरे को अच्छे से नजर अंदास भी किया था 30, vanity man की वज़े से हंगामा ख़ड़ा कर चुके हैं महसेन खान साल 2019 में महसेन खान ने vanity van ना मिलने की वज़े से हंगामा मचाया था मौसन खान और शिवांग जोशी की वैनिटी वैन का इस्तिमार करते थे ब्रेक अप की खबरों के दुरान मौसन खान ने शिवांग जोशी के साथ वैनिटी वैन शेयर करने से इंकार कर दिया हाला कि बाद में मौसन खान ने इस खबर को गलत बता दिया था नमबर चार यरिष्टा करके लाता है को मौसिन खान ने मारी लात लीव की खबर सामने आती मौसिन खान ने सीरिल यरिष्टा करके लाता है को अलविदा कहे दिया था मना जाते कि मौसिन खान शो में उम्र दिराज आदमी का करदा नहीं ने बाना चाहते थे मौसिन खार के इस पैसले ने फैंस का भी दिल तोड़ कर रख दिया था तो दोस्तों क्या कहेंगे आप मौसिन खार से जोड़े इन सभी बातों को जान कर कमेंट करके जरूर बताएं साथ इसी तमाम खबर जानने के लिए चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें